हेलो दोस्तों, ग्रुप डी के महासंग्राम बैच में आप लोग का स्वागत है। और आइए आज से हम लोग प्रत्येक दिन ग्रुप डी के एग्जाम के लिए एक सेट को फुल्ली डिस्कशन के रूप में हम लोग देखेंगे। और आज से प्रतिदिन सेट चलेगा और प्रत्येक सेट में आपको 20 प्रश्न का फुल्ली विस्तार पूर्वक डिस्कशन कराया जाएगा। और ये जो 20 प्रश्न होगा दोस्तों, ये कौन-कौन से टॉपिक से होगा, तो इसमें कुछ जो प्रश्न होगा वो जीके का भी होगा, कुछ जीएस का भी होगा और जीएस का कुछ नहीं, क्योंकि आप लोग सभी बच्चे को पता होगा कि अगर आप ग्रुप डी का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर पहले कभी दे चुके हैं तो आप उसमें क्या देखे होंगे कि साइंस के प्रश्नों की जो संख्या होती है वो काफ़ी मात्रा में होता है, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है, ठीक है। उसके बाद करेंट अफेयर्स का होता है और उसके बाद जीके का होता है। तो ये GK, जीएस, करंट अफेयर्स, ये तीनों टॉपिक से ग्रुप डी के एग्जाम में काफ़ी मात्रा में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि ग्रुप डी में 45 नंबर हम ला सकें सिर्फ ये जीके, जीएस और करेंट अफेयर्स से, तो ये सेट आपको उसी आधार पे सेट किया गया है। ये सेट की जो खास अहमियत है वो ये है दोस्तों कि हम ग्रुप डी के एग्जाम से पहले आपको 50 सेट का फुल्ली डिस्कशन देंगे और ये 50 सेट में आपको प्रत्येक सेट में 20-20 प्रश्न को डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। और फुल्ली डिस्कस, फुल्ली डिस्कस कहने का मतलब है कि आपको यकीन माने एक प्रश्न से आपको 5 से 6 प्रश्न सीखने के लिए मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम ये है कि आपको प्रश्न बोर्ड पे लिखा हुआ नहीं मिल पाएगा, क्योंकि प्रश्न को लिखने में काफ़ी ज़्यादा समय व्यतीत होगा, जो कि हम नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि अभी का जो समय है वो काफ़ी मूल्यवान समय है। तो ये जो समय है उसको आप व्यर्थ ना जाने दें, इस समय को ज़्यादा से ज़्यादा सदुपयोग करें, खूब पढ़कर अपने जो एग्ज़ाम है एग्ज़ाम में सेलेक्ट हो और कोशिश करें कि आप लोग इसी वर्ष 2021 में ही आने वाले ग्रुप डी का एग्ज़ाम में पूरे जी जान से लग जाएं और इसी बार आपको सिलेक्शन मिल जाए। हमारी भी यही कोशिश है और जब हमारी कोशिश ये है तो आपको भी मेहनत करना होगा और हमें भी मेहनत करना होगा। तो हमने तो अपना फर्ज निभाना आज से स्टार्ट कर दिया, अब बारी है आपकी। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना पहले प्रश्न से, ये सेट नंबर वन सा। सेट नंबर वन जो है, आज हम लोग सेट नंबर वन को देखेंगे, 20 प्रश्नों को देखेंगे और पहले प्रश्न का इधर ऑप्शन आपको लिखा हुआ मिल जाएगा और ये सारे ऑप्शन के बारे में डिस्कस करेंगे। प्रश्न हम आपको ये जो पीडीएफ आप देख रहे हैं, ये जो आप पेज देख रहे हैं, इस पेज के माध्यम से हम आपको प्रश्न पढ़कर सुनाएंगे, आपको सुनकर लिखना होगा, ठीक है। लेकिन डिस्कशन हम पूरी तरीके से बोर्ड पे बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना पहले प्रश्न को।
पहला प्रश्न हमारा है, आप लोग गौर से सुनेंगे, गौर फरमाइएगा। पहला प्रश्न हमारा, महाप्रयाण किस महापुरुष की समाधि स्थल है? आपसे पहला प्रश्न किया जा रहा है दोस्तों कि महाप्रयाण जो है वो किस महापुरुष की समाधि स्थल है। आपके पास चार ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन है मोरारजी देसाई, दूसरा है राजेंद्र प्रसाद और तीसरा है चौधरी चरण सिंह और ऑप्शन नंबर डी जो है वो है कोई नहीं, यानी इन तीनों ऑप्शन में से कोई नहीं। ठीक है, ये है। तो आप जल्दी से इसका अगर आप आंसर जानते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। चलिए इसका डिस्कशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला जो ऑप्शन हमारा है वो है मोरारजी देसाई। महाप्रयाण की बात किया जा रहा है तो महाप्रयाण की बात करें तो आप लोग सभी बच्चे को पता होगा कि महाप्रयाण है जो किस महापुरुष की समाधि स्थल है, तो वो है राजेंद्र प्रसाद का। लेकिन इतना ही जानना काफी नहीं है, इतना जानकर आप सोचते हैं कि हम एग्जाम क्रैक कर लेंगे तो ऐसा कभी नहीं होने वाला। आप सीमित मत पढ़िए, आप विस्तारित रूप से पढ़ें और विस्तारित रूप में भी कौन सा टॉपिक जो फालतू टॉपिक है उससे बच कर चले, जिससे ज़्यादा मात्रा में प्रश्न पूछने की संभावना है उस टॉपिक को आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। ठीक है, तो हमारा कोशिश वही है और इस सेट को बिल्कुल आसान भाषाओं में हम लोग क्लियर करेंगे। कैसे, देखिए, आपको पता है मोरारजी देसाई, मोरारजी से बना मोर, ठीक है, यानी मोर जो होता है, मोर को लगता है भय, भय बोले तो क्या होता है, डर। मोर से हो गया हमारा मोरारजी देसाई, भय से हो गया क्या दोस्तों, अभय घाट। तो इससे आप क्या माइंड में सेट करेंगे कि मोरारजी देसाई का अगर समाधि स्थल पूछा जाए तो आपको बताना है ओ मोर को लगता है भय, भय से हो गया अभय घाट, मोर से हो गया मोरारजी देसाई, अर्थात मोरारजी देसाई का जो समाधि स्थल है वो है अभय घाट। ये तो हो गया हमारा। अच्छा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी में देखिए आप, कहता चौधरी चरण सिंह, चौधरी चरण सिंह। तो जब भी आपको किसान मिले, जब भी आपको किसान मिले, किसान को चरण छूना चाहिए, किसान को चरण छूना चाहिए, किसान को चरण छूना चाहिए। इससे आपको क्या माइंड में सेट करना है कि चरण से हो गया चौधरी चरण सिंह और किसान से हो गया किसान घाट। अर्थात हम कह सकते हैं कि चौधरी चरण सिंह का जो समाधि स्थल है वो है किसान घाट। ये हो गया। अब है हमारा option number B. Option number B में है राजेंद्र प्रसाद। तो जो भी महापुरुष होगा, महापुरुषों के नाम का, महापुरुष का नाम का प्रसाद बांटा जाना चाहिए। ठीक है, आपको माइंड में सेट करना कि महापुरुष के नाम का प्रसाद वितरण किया जाना चाहिए। अर्थात महापुरुष से हो गया क्या कि कौन से महापुरुष है जिसका समाधि स्थल महाप्रयाण है, अर्थात महापुरुष से हम लोग माइंड में सेट करेंगे कि वो महाप्रयाण, और प्रसाद से राजेंद्र प्रसाद, अर्थात राजेंद्र प्रसाद का जो समाधि स्थल है वो है महाप्रयाण।
तो ये आपको माइंड में रखना। तो ये तो हो गया इसका पहले नंबर हमारा प्रश्न का क्वेश्चन, प्रश्न का जो जवाब हो गया वो हो गया option number B Rajendra Prasad. Mahaprayan किस महापुरुष की समाधि स्थल है? तो वो है राजेंद्र प्रसाद। मोरारजी देसाई का समाधि स्थल अभय घाट, चौधरी चरण सिंह का किसान घाट। इस प्रकार से पहले प्रश्न हो गया। अब सेकंड प्रश्न हमारा क्या है, इसकी ओर बढ़ते हैं। सेकंड प्रश्न आपसे किया जा रहा है, किस मंदिर को ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है? आपसे सेकंड प्रश्न किया जा रहा है, किस मंदिर को ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है? आपको बताना है ऑप्शन में। आपके ऑप्शन है मीनाक्षी मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, कोणार्क मंदिर और पद्मनाभ स्वामी मंदिर। ये चार ऑप्शन है। चार ऑप्शन में से आपको करेक्ट जो ऑप्शन है उसको चूज करना है। चलिए मीनाक्षी मंदिर की बात करें हम लोग, तो मीनाक्षी मंदिर प्रश्न आएगा कि मीनाक्षी मंदिर कौन से नदी के तट पर है? तो ये बैगेई नदी के तट पे है। बैगेई नदी कहाँ है? तो बैगेई नदी, बैगेई नदी के तट पे कहाँ? मदुरै में। और मदुरै कहाँ है? तो तमिलनाडु में। ठीक है, तमिलनाडु में। अर्थात इससे क्या पता चला, मीनाक्षी मंदिर कहाँ है? मदुरै में। किस नदी के तट पर? बैगई नदी के तट पर। और मदुरै कहाँ है दोस्तों? तमिलनाडु में है। ये तो हो गया। अब ये जो मदुरै है दोस्तों, इसको मंदिरों का शहर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मंदिरों का शहर। क्वेश्चन आ सकता है कि भारत का कौन से स्थान को मंदिरों का शहर कहा जाता है? तो वो है मदुरै। मदुरै किस नदी के तट पर है? बैगेई नदी के तट पर है। किस राज्य में है? तमिलनाडु में है। ये तो हो गया। उसके बाद ये जो मीनाक्षी मंदिर है ये किस भगवान को समर्पित है? तो ये समर्पित है पार्वती मैया को। किसको समर्पित है दोस्तों? पार्वती मैया को। अच्छा, ये तो हो गया। ये जो मंदिर है वो किस शैली में निर्मित है? तो ये है द्रविड़ शैली में निर्मित। कौन से शैली में? द्रविड़ शैली में निर्मित। क्यों है द्रविड़ शैली में निर्मित? निर्मित आपको एक माइंड रख, माइंड में रखना है कि साउथ इंडियन का जितने भी मंदिर होता है वो किस शैली में निर्मित होता है? द्रविड़ शैली में। आपको तीन बात याद रखना। क्या बात याद रखना? तीन बात याद रखना। ये एक मान लिया कि ये पूरे भारत है, भारत को हमने क्या बांट दिया? तीन हिस्सों में बांट दिया। तीन हिस्सों में बांटने के लिए इसके ऊपर दो हम रेखा खींचेंगे। ये मान लिया कि भारत का जो उत्तरी हिस्सा है और नीचे वाला जो है वो दक्षिणी हिस्सा है और ये हो गया बीच वाला हिस्सा, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे कि उत्तरी भारत का जो मंदिर है वो किस शैली में अवस्थित होता है, तो वो होता है नागर शैली में। कौन से शैली में? नागर। और जो दक्षिणी होता है उसको तो हमने अभी बताया ही द्रविड़ शैली में। और जो बीच वाला भारत होता है उसमें जो मंदिर होता है वो बेसर शैली में निर्मित होता है। अर्थात भारत में तीन शैलियों में निर्मित होता है सभी प्रकार का मंदिर।
अगर भारत के उत्तरी हिस्सों की मंदिर की बात कर लें तो वो होता है नागर शैली में स्थित होता है, जबकि दक्षिणी हिस्से की बात करें, दक्षिणी हिस्से में जितने भी मंदिर स्थित है वो सारे किस शैली में स्थित होता है? द्रविड़ शैली से निर्मित होता है, बीच वाला बेसर शैली से निर्मित होता है। तो आपको पता है तमिलनाडु भारत का सबसे दक्षिणतम राज्य है, इसीलिए यहाँ का जो मंदिर होगा वो द्रविड़ शैली में निर्मित होगा। तमिलनाडु हो गया, कर्नाटक हो गया, केरल हो गया, ये सारे जितने भी राज्य है भारत के दक्षिणतम राज्यों में आता है और ये सारे, ये जो सारे जगह है यहाँ की मंदिर द्रविड़ शैली में निर्मित होता है। ये तो हो गया मदुरै मीनाक्षी मंदिर के बारे में। अब हम लोग आते हैं ऑप्शन नंबर बी हमारा है जगन्नाथ मंदिर। जगन्नाथ मंदिर कहाँ है दोस्तों? पुरी में। और पुरी कहाँ है दोस्तों? ओडिशा में। जगन्नाथ मंदिर पुरी ओडिशा में है। किस भगवान को समर्पित है? तो ये है भगवान विष्णु को समर्पित है। किसे समर्पित है? भगवान विष्णु को समर्पित है जगन्नाथ मंदिर। ये हमारा ऑप्शन नंबर सी आ गया कोणार्क मंदिर। कोणार्क मंदिर को कहा जाता है सूर्य मंदिर और इसे ही कहा जाता है ब्लैक पैगोडा। कोणार्क मंदिर को ही कहा जाता है सूर्य मंदिर और इसे ही कहा जाता है ब्लैक, ब्लैक पैगोडा। किसने बनाया था इसको? तो नरसिंह देव फर्स्ट ने। किसने बनाया था? नरसिंह देव फर्स्ट ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था। ठीक है, तो हमारा प्रश्न था कि किस मंदिर को ब्लैक पैगोडा के नाम से जाना जाता है? तो कोणार्क मंदिर को जाना जाता है। सूर्य मंदिर भी इसे कहा जाता है क्योंकि ये सूर्य भगवान को समर्पित है। और ये कौन से ऊर्जा द्वारा संचालित है मंदिर? तो सौर ऊर्जा द्वारा संचालित है मंदिर। सौर ऊर्जा द्वारा संचालित है मंदिर कोणार्क मंदिर। तो ये आप माइंड में रखेंगे। उसके बाद ऑप्शन नंबर हमारा डी आता है पद्मनाभ स्वामी मंदिर। पद्मनाभ स्वामी मंदिर की बात करें तो ये है आपका केरल में। ठीक है, पद्मनाभ स्वामी मंदिर कहाँ? केरल में है। और किस भगवान को समर्पित है? भगवान विष्णु को समर्पित है। किसे समर्पित है? भगवान विष्णु को। इस प्रकार हमारा दो प्रश्नों का फुल्ली डिस्कशन हो गया। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और कॉपी में लिखेंगे। ठीक है, कॉपी में इसको नोट्स बनाएंगे। जो भी पॉइंट पे आपको लगता है कि नहीं इसके ऊपर हमें और अच्छे से समझना, आप कमेंट में जरूर पूछें। कोई भी आपका अगर डाउट है तो, तो इसको आप लोग नोट कीजिए, फिर हम लोग आगे की प्रश्नों को देखेंगे। तीसरा प्रश्न आपसे ये किया जा रहा है कि असुमेलित को पहचानिए। असुमेलित को पहचानिए अर्थात आपको चार ऑप्शन दिया गया है। इन चार ऑप्शन में से आपको कौन सा ऑप्शन लग रहा है कि ये गलत है या फिर सबसे अलग है।
तो यहाँ पे देखिए, पोंगल जो है, पोंगल जो त्योहार है वो तमिलनाडु में मनाया जाता है, ये सही है। जगन्नाथ रथ यात्रा उड़ीसा में आता है, ये भी सही है। लठमार होली यूपी में आता है, होता है, और यूपी में कहाँ पे? मथुरा में होता है। कहाँ पे होता है दोस्तों? मथुरा में होता है। लेकिन ये सारे सही है, पोंगल तमिलनाडु सही है, जगन्नाथ रथ यात्रा उड़ीसा में सही है, लठमार होली यूपी मथुरा में होता है, ये भी सही है। लेकिन बिहू जो है वो बिहार में होता है क्या? बिल्कुल नहीं होता। बिहू कहाँ पे होता है दोस्तों? बिहू होता है आपका असम में। कहाँ पे होता है? बिहू जो होता है वो असम में होता है। बिहार में कौन सा फेस्टिवल प्रचलित है? तो बिहार में जो फेस्टिवल है वो प्रचलित है छठ पूजा। और छठ पूजा में क्या होता है? सूर्य भगवान का, सूर्य भगवान का पूजा किया जाता है और नदी में खड़े होकर पूजा किया जाता है। नदी में खड़े होकर सूर्य भगवान का पूजा किया जाता है, जो कि बिहार में मनाया जाने वाला महत्वपूर्ण त्योहार है छठ पूजा। महापर्व कहते हैं इसको, आस्था की पर्व, महापर्व छठ के रूप में इसको जाना जाता है, जो कि बिहार में मनाया जाता है। तो इस प्रकार इस प्रश्न से हम लोगों ने क्या-क्या सीखा कि पोंगल जो नृत्य है वो तमिलनाडु में होता है, जगन्नाथ रथ यात्रा उड़ीसा में होता है, बिहू जो होता है असम का जो त्योहार है वो बिहू है, बिहार का जो त्योहार है वो छठ पूजा है। छठ पूजा में सूर्य भगवान की पूजा की जाती है और नदी में खड़े होकर किया जाता है। तो इस प्रकार आपका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? Option number C, Bihu Bihar में नहीं है बल्कि बिहू असम में होता है, बिहार में छठ पूजा होता है। तो हमारा प्रश्न था कि असुमेलित को पहचानिए, अर्थात जो गलत था उसको पहचानिए। तो ऑप्शन नंबर सी है जो गलत है, बिहू बिहार नहीं बल्कि बिहू असम में होगा। ये हो गया, तो इसको आप लोग नोट करेंगे। उसके बाद हम लोग अगले प्रश्न को देख लेते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या कहता है, देखिए अगला प्रश्न आपसे ये किया जा रहा कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद जिसको यूएनएससी कहा जाता है, में सदस्यों की संख्या कितनी थी? संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, संयुक्त राष्ट्र संघ नहीं, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएन, यूएनएससी भी इसको कहा जाता है, इसमें सदस्यों की संख्या कितनी थी? ऑप्शन आपके पास ऑप्शन नंबर ए है फाइव, बी दस, सी पंद्रह और डी ग्यारह। कितने सदस्य था इसको बताइए। तो इसका जो डिस्कशन है वो इस प्रकार से होता है कि यूएनएससी, यूएनएससी का जो स्थापना है दोस्तों 1945 ईस्वी में हुआ था। इसका जो मुख्यालय है दोस्तों वो कहाँ है? तो न्यूयॉर्क है, न्यूयॉर्क में है। और न्यूयॉर्क है जो किस नदी के तट पे है? हडसन नदी के तट पर है। और ये कहाँ पे है दोस्तों? तो ये है यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में। अर्थात यूएनएससी का जो मुख्यालय है वो है न्यूयॉर्क में, हडसन नदी के किनारे है, यूएसए में है। इसकी स्थापना होता है 1945 ईस्वी में। अगर हम इसमें टोटल सदस्यों की बात कर ले तो 15 है। और ये जो 15 है दोस्तों वो कैसे कैसे है? तो पाँच प्लस दस, आपको माइंड में रखना कि यूएनएससी का जो सदस्य है वो टोटल 15 है, पाँच प्लस दस। पाँच प्लस दस क्यों? क्योंकि पाँच जो होता है वो दोस्तों वो होता है अस्थाई सदस्य, पाँच जो होता है वो अस्थाई होता है, और दस जो होता है वो होता है अस्थाई सदस्य। ठीक है, तो आपसे प्रश्न किया जा सकता है कि यूएनएससी में जो अस्थाई सदस्य है उसकी संख्या कितनी है? तो पाँच है, अस्थाई दस है। आपसे प्रश्न क्या पूछा जाएगा? आपसे प्रश्न पूछा जाएगा ये कि इनमें से कौन सा देश यूएनएससी का अस्थाई सदस्य है या फिर रह चुका है या फिर अस्थाई है। ठीक है, इस प्रकार से पूछा जाएगा। तो आपको अस्थाई वाले के सारे नाम आपको माइंड में होना चाहिए। तो इसको माइंड में रखने के लिए एक ट्रिक है कि रूसने के बाद, रूसने के बाद आपका face F A C E face देखने लायक हो जाता है। इस प्रकार हमारा ट्रिक क्या बना, रूस से तो हो गया रूस, और एफ से हो गया हमारा फ्रांस, ए से हो गया अमेरिका, और सी से हो गया धोखेबाज चीन, और ई से हो गया इंग्लैंड। ठीक है, रूसने के बाद आपका फेस देखने लायक हो जाता है। रूस से हो गया रूस, और एफ से हो गया फ्रांस, ए से अमेरिका, सी से धोखेबाज चीन, और ई से इंग्लैंड। इस प्रकार पांच जो देश है रूस, फ्रांस, अमेरिका, चीन और इंग्लैंड, ये यूएनएससी का फिक्स्ड सदस्य है, फिक्स्ड मेंबर है, अस्थाई सदस्य है। भारत कौन सा सदस्य है? तो भारत है जो अस्थाई सदस्य है। भारत कौन सा सदस्य है? अस्थाई सदस्य है। भारत किसके स्थान पे सदस्यता ग्रहण किया? तो इंडोनेशिया के स्थान पे। भारत कौन से देश के स्थान पे यूएनएससी का अस्थाई सदस्य के रूप में चुना गया? तो इंडोनेशिया के स्थान पे। तो इस प्रकार ये पूरे जो चार नंबर क्वेश्चन था कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, जिसको यूएनएससी भी कहा जाता है, इसमें सदस्यों की संख्या कितनी थी कुल? तो कुल सदस्य पंद्रह, पांच अस्थाई और दस अस्थाई। इसमें हमारा भारत है जो अस्थाई सदस्य है। किसके, कौन से देश के स्थान पे आया भारत? तो इंडोनेशिया के स्थान पे आया। अच्छा, यूएनएससी को कहा जाता है world of policeman, world of policeman, क्योंकि यूएनएससी का यूएनएससी के पास पूरे विश्व का पुलिसमैन या फिर सेना वगैरह होता है, ठीक है। पुलिस का पावर या फिर सेना का जो पावर है वो होता है यूएनएससी का। यूएनएससी, यूएनएससी के पास, इसीलिए इसको वर्ल्ड ऑफ पुलिसमैन इसको कहा जाता है यूएनएससी को। तो इस प्रकार ये चार क्वेश्चन हमारा समाप्त होता है। आप लोग फिर से स्क्रीनशॉट लीजिए। पांचवा हमारा प्रश्न है कि असुमेलित को पहचानिए। फिर से आ गया असुमेलित को पहचानिए। आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है Kandhari stadium Rajkot, B number option है Wankhede stadium Mumbai, Chinnaswamy stadium Kolkata, Eden Garden stadium Kolkata. इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन आपको लग रहा है कि गलत है? गलत वाले ऑप्शन को आपको चुनना है। तो देखिए कंधारी स्टेडियम राजकोट में है, ये तो सही है। इसको हम माइंड में कैसे रखेंगे, तो जो कोट होता है दोस्तों, कोट को हम लोग कहाँ पे पहनते हैं? कंधा पे पहनते हैं। कोट को कहाँ पे पहनते हैं? कंधा पे पहनते हैं। तो कोट से बन गया राजकोट और कंधा से बन गया कंधारी स्टेडियम। अर्थात हम कह सकते हैं कि कंधारी स्टेडियम कहाँ है? राजकोट। चलिए Wankhede stadium Mumbai, Wankhede stadium Mumbai, Dhoni का जो विनिंग सिक्स था, विनिंग छक्का यही पे लगा था। धोनी इस समय हमारे जो के भारतीय क्रिकेट टीम था, भारतीय क्रिकेट टीम का कैप्टन था धोनी। ये जो वर्ल्ड कप हुआ था दोस्तों 2011 ईस्वी में हुआ था, 2011 में हुआ था। कौन सा स्टेडियम में? वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। इस प्रकार इससे क्या पता चलता है कि वानखेड़े स्टेडियम कहाँ है? मुंबई में है। 2011 का जो वर्ल्ड कप हुआ था, धोनी का विनिंग छक्का यही स्टेडियम में लगा था, मुंबई में ही, वानखेड़े स्टेडियम में ही। उसके बाद आता है चिन्ना स्वामी स्टेडियम। चिन्ना स्वामी स्टेडियम कोलकाता नहीं है, ये गलत है। चिन्ना स्वामी स्टेडियम जो है वो कहाँ है दोस्तों? बंगलुरु है। कहाँ है दोस्तों? बंगलुरु। अब इसको कैसे माइंड में रखेंगे, तो जो चैन होता है, चैन को हम लोग कहाँ पे पहनते हैं? गले में पहनता है। तो चैन से हो गया क्या? चिन्ना स्वामी, और गले से हो गया बंगलुरु। अर्थात यहाँ पे हम कह सकते हैं कि चिन्ना स्वामी स्टेडियम कोलकाता नहीं बल्कि कहाँ पे है? बंगलुरु में है। चलिए ऑप्शन नंबर डी की बात करें, ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता, ये सही है। ईडन गार्डन स्टेडियम है जो कोलकाता है। इसको हम लोग कैसे माइंड में रखेंगे? मान लिया कि आप कॉल कर रहे हो, गार्डन में आप घूम रहे हो, बगीचे में आप कॉल कर रहे हो, आप कॉल पे बात कर रहे हो और आपको कुत्ते ने काटा। कॉल पे बात कर रहे थे और कुत्ते ने क्या हुआ दोस्तों? काटा। तो कुत्ते ने काटा से बन गया कोलकाता। क्या बन गया? कोलकाता। कोलकाता। और गार्डन में आप लोग घूम रहे थे तो गार्डन से हो गया ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता। कुत्ते ने काटा, अर्थात आप गार्डन में घूम रहे थे, आप कॉल पे बात कर रहे थे, आपको कुत्ते ने काट लिया, कुत्ते ने काटा से हो गया कोलकाता, और गार्डन में घूम रहे थे उससे हो गया हमारा ईडन गार्डन। अर्थात कह सकते हैं ईडन गार्डन स्टेडियम कहाँ पे है? कोलकाता में। अच्छा, ये तो हो गया। अगर आपसे पूछा जाए कि फर्स्ट First day night pink ball से कहाँ पे हुआ था, कौन से स्टेडियम में हुआ था? यानी first day night pink ball से जो मैच हुआ था, पिंक बॉल से मैच कहाँ पे हुआ था? तो इसी स्टेडियम में हुआ था, ईडन गार्डन स्टेडियम में ही। और ये कौन दो देशों के बीच हुआ था? तो एक ओर तो था भारत और दूसरे ओर था बांग्लादेश, अर्थात भारत, भारत बीएस बांग्लादेश। इसमें जीता था किसने? भारत ने इसमें जीत हासिल किया था, ठीक है। तो ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता है और ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता में ही first day night pink ball से हुआ था। पिंक बॉल का क्योंकि रात में मैच हो रहा था तो रात में ये जो सामान्य बॉल होता है वो आसानी पूर्वक दिखाई नहीं देता है, तो जो खिलाड़ी है खिलाड़ी को आसानी तरीके से बॉल दिखाई दे, इसीलिए पिंक बॉल का प्रयोग किया जाता है नाइट में जब मैच होता है। तो, तो सबसे फर्स्ट बार जो डे नाइट हुआ था, मैच हुआ था, वो पिंक बॉल से हुआ था, वो भारत और बांग्लादेश के बीच हुआ था, जिसमें भारत ने जीता था, ईडन गार्डन कोलकाता में हुआ था। तो इसको आप लोग नोट करेंगे। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कोयला का अयस्क नहीं है? ये चार ऑप्शन है, इसमें से आपको बताना है कि चारों ऑप्शन में से कौन ऑप्शन है जो कोयला का एक अयस्क नहीं है। तो आपको यहाँ पे देखिए हेमेटाइट, हेमेटाइट किसी प्रकार का कोयला का अयस्क है? बिल्कुल नहीं है। हेमेटाइट किसका अयस्क है दोस्तों? तो हेमेटाइट जो अयस्क है वो किसका है? लोहा का है। हेमेटाइट लोहा का अयस्क है, ठीक है। और इसका क्या होता है? रासायनिक सूत्र F E two O three होता है, लोहा का फेरस ऑक्साइड हेमेटाइट होता है। अच्छा, एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और एक होता है पीट। ये चारों जो है, ये चारों जो अयस्क है वो किसका है? कोयला का प्रकार है, ठीक है। कोयला कितने प्रकार के? चार प्रकार का। एक तो होता है एंथ्रासाइट, एक होता है बिटुमिनस, लिग्नाइट, पीट। एंथ्रासाइट जो है, एंथ्रासाइट उच्च गुणवत्ता वाला कोयला होता है, यानी सबसे अच्छी क्वालिटी की कोयला आपके पूछा जाए कि सबसे अच्छी क्वालिटी का कोयला कौन सा होता है, एंथ्रासाइट होता है। क्यों अच्छा होता है? क्योंकि धुआं कम होता है, उष्मा ज्यादा देता है, ठीक है, इसीलिए ये अच्छा माना जाता है। लेकिन ये तो हो गया सबसे अच्छी गुणवत्ता, यानी सबसे ज्यादा अच्छा कोयला कौन होता है, तो वो होता है एंथ्रासाइट। लेकिन भारत में सबसे ज्यादा कौन सा है? तो बिटुमिनस है जो भारत में सबसे ज्यादा है। बिटुमिनस भारत में सबसे ज्यादा है और लिग्नाइट की संख्या कम है। पीट की बात करें तो पीट सबसे घटिया किस्म का कोयला होता है पीट। जब हम लोग बच्चा थे तो हम लोग बचपन में बहुत पिटाते थे स्कूल में, घर में, तो हमारा जो हालात था वो सबसे ख़राब था, अर्थात पीट का भी जो हालात था वो भी ख़राब है, इसलिए सबसे घटिया कोयला जो होता है वो होता है पीट होता है। तो इस प्रकार हम लोग कुल छः प्रश्नों को अभी ने हम लोगों ने देखा। हमारा टारगेट है बीस प्रश्नों को और पूरे डिस्कशन करना, तो इसको आप लोग नोट करेंगे। सेवन नंबर हमारा प्रश्न क्या कह रहा, कह रहा कि लाफिंग गैस का रासायनिक सूत्र क्या है।
लाफिंग गैस यानी हंसाने वाली जो गैस होती है उसकी रासायनिक सूत्र क्या है? आपके पास ऑप्शन है N two O, C A into O H का whole twice, H two S O four, N A H C O three. ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि जो लाफिंग गैस का जो रासायनिक सूत्र है वो क्या है। तो देखिए यहाँ पे N two O, N two O को बोला जाता है नाइट्रस ऑक्साइड। क्या बोला जाता है? नाइट्रस ऑक्साइड, और इसी को कहा जाता है हंसाने वाली गैस, इसी को कहा जाता है हंसाने वाली गैस। तो आपसे पूछे कि हंसाने वाली गैस का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो एन टू ओ होता है। एन टू ओ को हम लोग क्या कहते हैं? नाइट्रस ऑक्साइड कहते हैं, ठीक है। अब ये सी ए इंटू ओ एच का होल ट्वाइस क्या होता है? इसका जो नाम होता है वो होता है बुझे हुए चूने, अर्थात बुझे हुए चूने का रासायनिक सूत्र होता है सी ए इंटू ओ एच का whole twice. H two S O four की बात करें तो ये है दोस्तों सल्फ्यूरिक अम्ल। क्या है ये? सल्फ्यूरिक अम्ल। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि अम्ल राज किसे कहते हैं, अर्थात अम्लों का राजा किसे कहते हैं, तो वो होता है H two S O four sulphuric अम्ल, जो कि कार के बैटरी वगैरह में पाया जाता है सल्फ्यूरिक अम्ल। अच्छा, N A H C O three क्या है? तो ये है सोडियम बाइकार्बोनेट। ये क्या है दोस्तों? सोडियम बाइकार्बोनेट है। सोडियम बाइकार्बोनेट कहें तो खाने का सोडा, खाने का सोडा कहा जाता है सोडियम बाइकार्बोनेट को। अच्छा, एक क्वेश्चन आता कि एक्वा रेजिया में कौन कौन सा अम्ल होता है, तो एक्वा रेजिया में एक तो होता है एच सी एल और एक होता है एन एच ओ थ्री, ठीक है, यानी सोडियम नाइट्रेट, ठीक है, सॉरी सोडियम नाइट्रेट नहीं, ये होता है नाइट्रिक अम्ल होता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल जो होता है वो एक्वा रेजिया में होता है, ठीक है। तो H C L, H C L और कहाँ पे पाया जाता है? एच सी एल हमारे आमाशय में पाया जाता है, हमारे पेट के अंदर पाया जाता है। पेट में जो आमाशय रस होता है उसमें पाया जाता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की मात्रा बढ़ जाती है तो हमारे पेट में अचानक से दर्द उठना शुरू हो जाता है, ठीक है। और एन एच ओ थ्री ये नाइट्रिक अम्ल और एच सी एल दोनों मिलाकर एक्वा रेजिया में प्रयोग किया जाता है। तो ये N A H O three नहीं, ये एच एन ओ थ्री होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं नाइट्रिक अम्ल, ठीक है। H N O three nitric अम्ल होता है और एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है और सोडियम बाइकार्बोनेट खाने का सोडा होता है। अगला हमारा प्रश्न क्या है? अगला हमारा प्रश्न है संसद में निम्न में से कौन सा शामिल है? संसद में, संसद में कौन कौन शामिल है?
राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति और जय माता दी। अब बोलेंगे कि ये कैसा ऑप्शन है। जय माता दी का मतलब होता है क्या दोस्तों? जैसे हम लोग अभी कुछ दिन पहले ही सरस्वती पूजा हम लोगों ने क्या किया, सेलिब्रेट किया, तो हम लोग उसमें क्या बोलते हैं, प्रेम से बोलो सरस्वती माता की, तो सभी बच्चे बोलते हैं जय। इसका मतलब होता है क्या कि जय का मतलब हो गया सभी, जय माता दी का मतलब हो गया सभी। अर्थात ये जो दिए गए ऑप्शन है राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, ये तीनों संसद में शामिल है। अच्छा, इसके संबंधित और कुछ बातें जानें, जैसे राज्यसभा, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति की बात करें तो इसको अनुच्छेद को माइंड में रखने के लिए एक शब्द का हम लोग प्रयोग करेंगे, सरला। क्या? सरला। अगर सरला, सरला से स से क्या हो जाएगा? स से संसद। संसद का वर्णन अनुच्छेद 79 में, र से हो गया सरला, यानी र से राज्यसभा, राज्यसभा का अनुच्छेद 80 में, और ला यानी लोकसभा का, तो लोकसभा का 81 में। अर्थात 79, 80 और 81 ये तीनों जो अनुच्छेद है वो क्या है? राज्यसभा, लोकसभा और संसद के लिए प्रयुक्त होता है, ठीक है। और राष्ट्रपति के बारे में कौन सा अनुच्छेद आता है? 52 आता है, और ये क्षमादान करता है अनुच्छेद 72 के अंतर्गत, और ये अध्यादेश जारी करता है अनुच्छेद 123 अर्थात 123 के अंतर्गत। तो राष्ट्रपति के बारे में आप लोग क्या माइंड में रखेंगे कि अनुच्छेद बावन के अंतर्गत इसके बारे में वर्णन किया गया है कि अनुच्छेद बावन के अंतर्गत कहा गया है कि हमारे भारत देश के लिए एक राष्ट्रपति होगा, ठीक है। अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत ये क्षमादान करते हैं और अनुच्छेद 123 के अंतर्गत ऑर्डिनेंस जारी करते हैं, अर्थात अध्यादेश जिसको बोलते हैं। तो ये हमारा प्रश्न क्या है दोस्तों, इसके ओर जरा देखते हैं। महान झील प्रदेश किस देश में स्थित है? आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि महान झील प्रदेश किस देश में स्थित है। आपके पास चार ऑप्शन है, यूएसए, फिनलैंड, रूस, जर्मनी। आपको बताना है कि महान झील प्रदेश किस देश में स्थित है। यहाँ पे देखिए महान झील प्रदेश की बात किया जा रहा है, तो इसके लिए आपको एक ट्रिक याद रखना है कि सुपर मिशन, सुपर मिशन है ई आंटी, ठीक है। आपको एक ट्रिक याद रखना है, सुपर मिशन है ई आंटी। सुपर से क्या हो गया दोस्तों? सुपीरियर, सुपीरियर झील। मिस, मिशन से क्या हो गया? मिशिगन। क्या हो गया दोस्तों? मिशिगन। और है से क्या हो गया दोस्तों? है से क्या हो गया? ह्यूरॉन।
क्या हो गया? ह्यूरॉन। और ई से हो गया क्या दोस्तों? एरी। और आंटी से हो गया ओंटोरियो, ओंटो, ओंटेरियो, ठीक है, ये हो गया। ये पांच जो बड़े बड़े जो झील है दोस्तों ये अमेरिका में है। एक तो हो गया सुपीरियर झील, दूसरा मिशिगन झील, और तीसरा ह्यूरॉन, चौथा एरी और पांचवा ऑन्टेरियो। ये जो पांच जो बड़े बड़े झील है दोस्तों ये कहाँ है? अमेरिका में है, इसीलिए अमेरिका को कहा जाता है महान झील प्रदेश। सुपीरियर की बात करें तो सुपीरियर को मीठे पानी का सबसे बड़ा झील कहा जाता है, सबसे बड़ा मीठे पानी का झील है ये, ठीक है। और मिशिगन नदी के, मिशिगन झील के किनारे ही शिकागो बसा हुआ है। शिकागो शहर जो है वो मिशिगन झील के किनारे ही है। शिकागो में हमारे भारत का शेर दहाड़े थे, जिनका एक पंक्ति था कि उठो जागो और लक्ष्य प्राप्ति तक रुको नहीं। तो हम लोगों को ये बात जो है एक प्रेरणादायक बात है और इसको आपको हमेशा माइंड में रखना चाहिए। हमारे प्रेरणा प्रेरणादायक स्रोती जो स्वामी विवेकानंद जी का कहना था कि उठो जागो और लक्ष्य प्राप्ति तक रुको मत, यानी अब तुम उठो, बहुत देर तक आराम कर लिया, और जागो जागो, तुम जो भूल भुलैये में रहो, रह रहे हो, इस भूल भुलैये के छोड़कर तुम तब तक नहीं रुको, अपने मार्ग पे तब तक चलते रहो जब तक कि तुम्हें लक्ष्य प्राप्त ना हो जाता, जब तक कि तुम अपने मंजिल तक नहीं पहुंच जाते हो तब तक तुम आराम नहीं करो। क्योंकि एक और हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी का कहना था कि आराम हराम है। जी हाँ दोस्तों, आराम हराम है। जब तक हम अपने मंजिल को नहीं पाएंगे तब तक आराम नहीं करेंगे। और आप लोगों को पूरी तरीके से जी जान लगाना है और अपने मंजिल तक पहुंच जाना है। तो सुपीरियर हो गया मीठे पानी का सबसे बड़ा झील, मिशिगन के, मिशिगन झील के किनारे है शिकागो शहर। अच्छा, अगर आपको सुपीरियर से जाना है ह्यूरॉन तो इससे होकर एक नहर गुजरता है, इसको जाने के लिए एक नहर है जिसको कहा जाता है सू नहर। तो क्वेश्चन आता है कि सुपीरियर झील को ह्यूरॉन से कौन से नहर के द्वारा जोड़ा जाता है, तो सू नहर के द्वारा जोड़ा जाता है। तो ये हो गया, ये सारे कहाँ है? अमेरिका में है। अच्छा, ये फिनलैंड आ गया। फिनलैंड से याद आया, फिनलैंड को क्या कहा जाता है दोस्तों? झीलों का देश कहा जाता है। फिनलैंड को क्या कहा जाता है? झीलों का देश कहा जाता है। फिनलैंड को झीलों का देश। लेकिन महान झील प्रदेश कहाँ है? तो अमेरिका में है। किस देश में स्थित है? अमेरिका में। Superior, Michigan, Huron, Erie, Ontario, ये जो पांच बड़े बड़े झील है वो अमेरिका में है। तो इस प्रकार इसका डिस्कशन समाप्त होता है। अगला हमारा तीन नंबर जो प्रश्न है, दसवां हमारा प्रश्न है, कहता है गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे, तो इसके ऊपर डिस्कशन देखिए कि गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। झारखंड के राष्ट्रीय उद्यान की बात करें, इसको आप लोग नोट करेंगे।
क्योंकि इसको मिटाना पड़ेगा। झारखंड की अगर हम राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो झारखंड में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों? आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि बेतला राष्ट्रीय उद्यान अर्थात बेतला नेशनल पार्क कहाँ है? तो झारखंड में। गुजरात में कौन सा है? तो ग से होता है गुजरात और ग से ही बना गिर, अर्थात गुजरात में गिर नेशनल पार्क। और एक है ब्लैक बक, कौन सा दोस्तों? Black buck. इस प्रकार गुजरात में दो नेशनल पार्क, एक गिर नेशनल पार्क और एक black buck national park. Uttarakhand में कौन सा है दोस्तों? तो उत्तराखंड का आप तो नाम कभी भूलेंगे ही नहीं, जिम कार्बेट। कौन सा दोस्तों? जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है वो उत्तराखंड में है। और भारत का सबसे पहला नेशनल पार्क जिम कार्बेट था, कार्बेट है, जिसको पहले कहा जाता था, क्या कहा जाता था दोस्तों? Hailey national park. क्या कहा जाता था? Hailey national park. तो क्वेश्चन आ सकता है कि हैली नेशनल पार्क को क्या कहा जाता था? तो जिम कार्बेट। जिम कार्बेट को क्या कहा जाता है? Hailey national park. कौन से राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में। अच्छा, ये हो गया। कर्नाटक में कौन सा नेशनल पार्क है? तो ये है बांदीपुर, बांदीपुर और नागरहोल, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। और ये बांदीपुर नागरहोल राष्ट्रीय जो उद्यान है वो कर्नाटक में हो गया। तो इस प्रकार हमने क्या देखा, झारखंड में बेतला नेशनल पार्क, गुजरात में गिर नेशनल पार्क और ब्लैक बक नेशनल पार्क, उत्तराखंड में जिम कार्बेट जिसको हैली नेशनल पार्क भी कहा जाता था, भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय नेशनल पार्क है जिम कार्बेट, उत्तराखंड में है। कर्नाटक में बांदीपुर नेशनल पार्क और नागरहोल नेशनल पार्क जो है वो ये कर्नाटक में स्थित है। ग्यारह नंबर हमारा प्रश्न क्या कहता है? ग्यारह नंबर हमारा प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? निम्न में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? अर्थात ये चारों ऑप्शन दिया गया है, ये विटामिनों का नाम है, इसमें से कौन सा विटामिन है जो जल में घुल जाता है, ये बताना है आपको। देखिए दोस्तों, विटामिन ए और vitamin B, vitamin C, option number D है बी प्लस सी, यानी विटामिन बी और सी, यानी ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों क्या होगा इसका सही आंसर? ऑप्शन ए है vitamin A, option A B है विटामिन बी, ऑप्शन सी है विटामिन सी, ऑप्शन डी है बी प्लस सी दोनों, अर्थात ऑप्शन नंबर बी या सी दोनों या फिर विटामिन बी प्लस सी दोनों, कौन होगा जल्दी से बताइए। तो इसके लिए ट्रिक है दोस्तों कि गई भैंस पानी में, इसके लिए हमारे पास क्या ट्रिक है, गई भैंस पानी में। अब भैंस से क्या बन गया, भैंस से बन गया बी प्लस सी, ठीक है, बी प्लस सी मिलकर बन गया भैंस, और पानी में गया, पानी में गया इसका मतलब घुल गया, अर्थात विटामिन बी और सी दोनों पानी में घुल जाता है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी है जो हमारा राइट आंसर है। पानी में नहीं घुलता है कौन, तो पानी में नहीं घुलता है कीड़ा।
कीड़ा। कीड़ा कहने का मतलब क्या होता है? कीड़ा किसमें घुलता है? वसा में घुलता है। कीड़ा कौन कौन है? विटामिन के वसा में घुलेगा, पानी में नहीं घुलेगा। विटामिन ई भी पानी में नहीं घुलता है, विटामिन डी भी नहीं, विटामिन ए भी नहीं। अर्थात ये सारे विटामिन जो है, कीड़ा जो विटामिन है, विटामिन के, ई, डी, ए जो है, ये वसा में घुलता है। तो इस प्रकार आप लोग इसको माइंड में रखेंगे। अच्छा, विटामिन ए की जो रासायनिक नाम की बात करें तो इसको कहा जाता है क्या दोस्तों? रेटिनॉल। क्या कहा जाता है? रेटिनॉल। और विटामिन बी को कहा जाता है थायमीन, और विटामिन सी को एस्कॉर्बिक अम्ल। क्या कहा जाता है दोस्तों? एस्कॉर्बिक अम्ल कहा जाता है। ठीक है, इस प्रकार विटामिन ए का जो नाम है रेटिनॉल है, सॉरी विटामिन ए का नाम रेटिनॉल, विटामिन बी का नाम थायमीन और विटामिन सी का नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल। तो इसको आप लोग नोट करेंगे। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, ट्वेल्व नंबर प्रश्न हमारा, ट्वेल्व नंबर हमारा प्रश्न है दोस्तों कि निम्न में से कौन सी पर्वत श्रेणी ट्रांस हिमालय का भाग नहीं है? निम्न में से कौन सा पर्वत श्रेणी ट्रांस हिमालय का भाग नहीं है? ऑप्शन ए है क्रांस काराकोरम, बी है जास्कर, सी है लद्दाख, डी है पीर, पीर पंजाल। आपको बता दें दोस्तों कि ट्रांस हिमालय जो है, ट्रांस हिमालय जो है वो खुद हिमालय का भाग नहीं है। ट्रांस हिमालय एक अपना अलग हिमालय है, ये ट्रांस हिमालय का भाग नहीं है। ट्रांस हिमालय का भाग है क्या दोस्तों? कलेजा। इसके लिए ट्रिक है अपनाना है कलेजा। कलेजा कहने का मतलब ट्रांस हिमालय का कौन कौन भाग है? कलेजा। ट्रांस हिमालय में हमारी अपनी कलेजा बसती है, अर्थात आत्मा बसती है। तो कलेजा से क्या हो गया? क से हो गया काराकोरम, और ले से हो गया लद्दाख, और जा से हो गया जास्कर। ठीक है, ये तीनों जो हिस्सा है वो ट्रांस हिमालय का है। तो आप ऑप्शन नंबर ए में देखिए काराकोरम, ये तो ट्रांस हिमालय का भाग है ही, जास्कर ये भी है ट्रांस हिमालय का भाग, लद्दाख ये भी है। पीर पंजाल जो है वो ट्रांस हिमालय का भाग नहीं है, बल्कि पीर पंजाल को कहा जाता है लघु हिमालय और इसी को कहा जाता है मध्य हिमालय। ठीक है, काराकोरम को एक नाम और से जानते हैं जिसको केटू कहते हैं और इसको कहा जाता है गॉडविन ऑस्टिन। और केटू की ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई है 8611 मीटर है, जबकि हम माउंट एवरेस्ट हमारा हिमालय पर्वत की बात करें तो वह 8848 मीटर ऊंचा है। ठीक है, तो ये तेरह नंबर हमारा प्रश्न क्या कहता है? तेरह नंबर हमारा प्रश्न है दोस्तों कि जनगणना 2011 के अनुसार भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वाला, जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है। जनसंख्या वाला नहीं बल्कि जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है 2011 के जनगणना के अनुसार? भारत का दो, भारत में 2011 के जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व में सर्वाधिक कौन सा राज्य रह चुका है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है अरुणाचल प्रदेश, बी है केरल, सी है बिहार, ऑप्शन डी है क्या यूपी। इसके लिए एक ट्रिक है दोस्तों, बीए में, बीए में डंडे पड़े, बीए में डंडे पड़े, क्योंकि बीए में अक्सर लोगों का कहना ये है, जो अंधविश्वास लोग है उसको, और जो थोड़ा आधा दिमाग का लोग है उसको कहना है कि बीए में कोई बच्चा पढ़ता है क्या, बीए में पढ़ना नहीं है। लेकिन हम कहते हैं कि जिस तरीके से बच्चे हैं जो जितना रूल रेगुलेशन को अपना कर फाइव सिक्स से लेकर टेंथ तक पढ़ता है, जितने रूल रेगुलेशन से, अगर वही रूल रेगुलेशन को अपनाए रखे टेंथ के बाद भी इलेवन ट्वेल्थ बीए में भी, तो वो आदमी जल्द सक्सेस करेगा और बहुत बड़ा एक शिक्षित व्यक्ति बन सकता है। लेकिन लोगों में एक अंधविश्वास है कि बीए में नहीं पढ़ता, तो बीए में जो नहीं पढ़ेगा उसको डंडे पड़ेंगे, बीए में डंडे पड़े। अब बी से क्या हो गया दोस्तों, ये हमारा ट्रिक है, बीए से बी से क्या हो गया, बी से बिहार हो गया और ए से हो गया अरुणाचल प्रदेश। इस प्रकार अगर पूछे कि भारत में जनगणना 2011 के अनुसार अगर सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन है, तो राज्य पूछेगा तो सबसे अधिक घनत्व वाला राज्य हो गया बिहार और सबसे कम घनत्व वाला राज्य हो गया अरुणाचल प्रदेश। लेकिन ये जो डंडे हैं, डंडे का आप कर दीजिए संधि विच्छेद, तो डंडे में हो जाएगा ड जोड़ अंडा, ड जोड़ क्या हो जाएगा दोस्तों, अंडा। ड से बन गया दिल्ली और अंडा से बन गया अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार। दिल्ली जो है केंद्र शासित प्रदेश है, हमारे भारत का यूटी है। तो अगर पूछे केंद्र शासित प्रदेश में कौन सा केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व अधिक है, तो वो दिल्ली है। और सबसे कम किसका है, तो अंडमान निकोबार का। अगर राज्य में पूछे तो सबसे ज्यादा राज्य बिहार और सबसे कम अरुणाचल प्रदेश। यूटी में सबसे ज्यादा पूछे अर्थात केंद्र शासित प्रदेश में पूछे तो सबसे ज्यादा है दिल्ली का और सबसे कम है अंडमान का। लेकिन बिना स्टेटमेंट का पूछे, सिर्फ पूछे कि भारत में सर्वाधिक जनसंख्या कौन से स्थान का है, तो जनसंख्या नहीं बल्कि जनसंख्या घनत्व कौन से स्थान का है, तो वो है दिल्ली का। ठीक है, सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व भारत में कहाँ पे है, दिल्ली का। तो ऑप्शन में रहेगा दिल्ली, बिहार, और राज्य ना पूछे ना ही पूछे केंद्र शासित प्रदेश, ऑप्शन में रहे दिल्ली, तो आपको दिल्ली मारना है। जब तक राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का उल्लेख नहीं किया जाएगा तब तक आपको दिल्ली मारना है। ठीक है, क्योंकि दिल्ली में भार, पूरे भारत में सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व दिल्ली में है। ये तो हो गया। अगला हमारा 14 नंबर प्रश्न है, कहता है 14 नंबर प्रश्न कि सूरत किस नदी के तट पर स्थित है।
सूरत किस नदी के तट पर है? सूरत है जो गुजरात में है, आपको पता है। तो ये यहाँ पे ऑप्शन ए है नर्मदा नदी, बी है तापी नदी, सी साबरमती साबरमती नदी और डी वैगई नदी। सूरत कौन से नदी के तट पे है आपको बताना। नर्मदा नदी के तट पर कौन सा शहर है दोस्तों? तो जबलपुर। नर्मदा नदी के तट पे कौन सा है? जबलपुर। तापी नदी के निकट है सूरत, और सूरत जाना जाता है हीरे तराशने के लिए। किसके लिए जाना जाता है? हीरे तराशने के लिए जाना जाता है। साबरमती नदी के निकट कौन सा शहर है दोस्तों? साबरमती नदी के निकट है अहमदाबाद, अहमदाबाद, ठीक है। और वैगई नदी के निकट कौन सा है, कौन सा शहर है? तो यह है मदुरै, जिसको मंदिरों का भी शहर कहा जाता है। और अब आपसे पूछे कि अयोध्या जो, अयोध्या जो है वो किस नदी के तट पर है? सरयू नदी के तट पर। लखनऊ किस नदी के तट पर है? तो लखनऊ है जो गोमती के नदी नदी के तट पर है। पंद्रह नंबर प्रश्न क्या कहता है, इसके ओर जरा गौर फरमाते हैं। पंद्रह नंबर हमारा प्रश्न है दोस्तों कि राष्ट्रपति क्षमादान की शक्ति हेतु किस अनुच्छेद का प्रयोग करता है? राष्ट्रपति क्षमादान की जो शक्ति है वो किस अनुच्छेद के द्वारा करता है, ये आपको बताना है। तो क्षमादान आपके ऑप्शन दिया गया है अनुच्छेद 52, अनुच्छेद 50, 72, अनुच्छेद इकसठ और अनुच्छेद 123। ये चार ऑप्शन में से आपको बताना है। देखिए दोस्तों, राष्ट्रपति जो होता है एक होता है बड़ा मैन। राष्ट्रपति क्या होता है? राष्ट्रपति जो होता है बड़ा मैन होता है, भारत का सबसे बड़ा मैन होता है राष्ट्रपति। बड़ा मैन से क्या बन गया दोस्तों? बामन बन गया, ठीक है। अगर इस बड़े मैन को नो बोलना है तो नो बोलना है तो इसमें क्या जोड़ना होगा दोस्तों? नौ जोड़ना होगा, इसमें नौ जोड़ना होगा। बड़ा मैन को अगर नो बोलना है तो इसमें क्या करना होगा? नौ प्लस करना होगा। नौ प्लस कर दिए तो बावन में नौ जोड़ेंगे, ये आ जाएगा इकसठ, इकसठ आ जाएगा क्या दोस्तों? महाभियोग। नो बोलना है कहने का मतलब है कि हम राष्ट्रपति को हटा देंगे, तो राष्ट्रपति को हटाने की जो प्रक्रिया है वो है महाभियोग। ओनली वन महाभियोग है जो केवल राष्ट्रपति को अपने पद से हटाने के लिए ही महाभियोग शब्द का प्रयोग किया जाता है। इसको अंग्रेजी के वर्ड में इंपीचमेंट कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? इंपीचमेंट। तो क्वेश्चन आ सकता है कि राष्ट्रपति का महाभियोग कौन से अनुच्छेद में संबंधित है? तो अनुच्छेद 61 में। राष्ट्रपति का वर्णन कौन से अनुच्छेद में? बावन में। इस प्रकार हमने अभी क्या देखा कि राष्ट्रपति बड़ा मैन होता है, बड़ा मैन बोल रहे हैं अर्थात लग रहा है कि बामन बोल रहे हैं। हमको राष्ट्रपति को हटाना है अर्थात नो बोलना है, नो बोलना है तो उसमें नौ जोड़ देंगे, अनुच्छेद इकसठ आ गया, महाभियोग लागू हो गया। अगर ये बेहतर कार्य करता है, बेहतर कार्य करता है तो इसको क्षमा कर दिया जाएगा, अर्थात अनुच्छेद बहत्तर में इसको क्षमादान किया जाएगा, अर्थात ये क्षमादान शक्ति के प्रयोग करता है अनुच्छेद 72 में। ये तो हो गया।
तो हमारा प्रश्न यही था दोस्तों कि राष्ट्रपति जो है क्षमादान की शक्ति के लिए किस अनुच्छेद का प्रयोग करता है? तो बेहतर कार्य करेगा तो उसको क्षमा मिलेगा। तो बेहतर बोल रहे हैं तो लग तो रहा है ना, बेहतर अर्थात बहत्तर है ना। जिस तरीके से बड़ा मैन बोल रहे हैं लग रहा था कि बामन बोल रहे हैं, तो बामन में नौ जोड़ दिए, इकसठ आ गया, इकसठ में महाभियोग, राष्ट्रपति को हटा दिया गया। लेकिन अगर ये बेहतर कार्य करता है तो इसको क्षमा दे दिया जाएगा कि चलो हम तुमको माफ कर देते हैं। बेहतर का मतलब हुआ बहत्तर, अर्थात अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत ये क्षमादान शक्ति का प्रयोग करता है। अच्छा, राष्ट्रपति क्या मृत्युदंड माफ करा सकता है? तो हाँ बिल्कुल करा सकता है। क्या राज्यपाल भी? राज्यपाल नहीं, राज्यपाल को कोई अधिकार नहीं है किसी का मृत्युदंड को माफ करने का, लेकिन राष्ट्रपति कर सकता है, लेकिन उसके लिए भी कुछ प्रोसेस है। अच्छा, ये हो गया। राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के अंतर्गत अध्यादेश जारी करता है। राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के अंतर्गत अध्यादेश जारी करता है, अर्थात ऑर्डिनेंस जारी करता है। राज्यपाल ऑर्डिनेंस जारी करता है या नहीं? बिल्कुल करता है। अनुच्छेद कितने के अंतर्गत? तो अनुच्छेद 213 के अंतर्गत राज्यपाल जो है वो अध्यादेश को जारी करता है। तो इस प्रकार हो गया। अच्छा, अगला हमारा 16 नंबर प्रश्न, सोलहवां नंबर हमारा प्रश्न क्या कहता है? कहता बोमडीला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? दर्रा जो, दर्रा से संबंधित जो प्रश्न है दोस्तों आपके एग्जाम में आते हैं। दर्रा बोले तो पास, पहाड़ के बीचों बीच से होकर आने जाने का जो, जो मार्ग गुजरता है उसी को तो दर्रा कहते हैं। तो ये जो हिमाचल प्रदेश में दर्रा है उसका नाम क्या है, ये आप लोग बताएं जल्दी से। हाँ, बोमडीला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो देखिए हिमाचल प्रदेश की बात करें, हिमाचल प्रदेश की बात करें तो इसके लिए आपको एक ट्रिक अपनाना है दोस्तों, ट्रिक अपनाना है। पहले थोड़ा सा मिटाएंगे, आप लोग उसको नोट कीजिएगा क्योंकि लिखने में नहीं बन रहा, इसको मिटाते हैं। देखिए सबसे पहले तो इजी वाला देखें, मणिपुर में कौन सा दर्रा है? मणिपुर में है तुज्जू दर्रा, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में कौन सा दर्रा है? अरुणाचल प्रदेश के दर्रा के लिए आपको एक ट्रिक याद करना है, बोयादी अरुणाचल चल, अरुणाचल प्रदेश चल, बोयादी अरुणाचल प्रदेश चल, ठीक है। अर्थात बोयादी, बोयादी से बो से हो गया बोमडीला दर्रा, बोमडीला दर्रा, यान से हो गया यांग याप दर्रा और दी से हो गया दिफू दर्रा। ये जो तीन दर्रा है दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में बोमडीला दर्रा, यांग याप दर्रा भी अरुणाचल प्रदेश और दिफू दर्रा भी अरुणाचल प्रदेश। आपका प्रश्न था कि बोमडीला दर्रा कौन से राज्य में स्थित है, तो बोमडीला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। सिक्किम की बात करें तो सिक्किम की बात करें तो सिक्किम में क्या था दोस्तों?
सिक्किम में कौन सा था? सिक्किम में था नाथू जे। सिक्किम में याद रखना नाथू जे। नाथू से हो गया क्या दोस्तों? नाथुला दर्रा। जे से हो गया जेलेपला दर्रा। सिक्किम में दो दर्रा, एक तो नाथुला दर्रा और दूसरा जेलेपला दर्रा। अच्छा, हिमाचल प्रदेश की करें तो इसमें आता है बासी रोटी। ठीक है, आपको बासी रोटी माइंड में रखना है, खाना नहीं है, बासी रोटी खाना नहीं है, बासी रोटी को माइंड में रखना। बा से क्या हो जाएगा दोस्तों? बारा लाचा ला दर्रा, और सी से हो जाएगा शिपी कीला दर्रा। इस प्रकार हमने क्या देखा कि हिमाचल प्रदेश में दो दर्रा, बारा लाचा ला दर्रा। इसका ट्रिक क्या है? बासी रोटी। बा से हो गया बारा लाचा ला दर्रा, सी से हो गया शिपी कीला दर्रा। मणिपुर में सिर्फ एक दर्रा ही है, तुज्जू दर्रा। अरुणाचल प्रदेश में तीन दर्रा। अरुणाचल प्रदेश के दर्रे का ट्रिक क्या है? बोयांदी। बोयांदी, या के ऊपर बिंदु है। बो से हो गया बोमडीला दर्रा, यान से हो गया यांग याप दर्रा, और डी से हो गया दिफू दर्रा। सिक्किम की दर्रे की बात करें, नाथू जे, नाथू से हो गया नाथुला दर्रा, जे से हो गया जेलेपला दर्रा। इस प्रकार आप लोग इसको नोट करेंगे। सत्रह नंबर प्रश्न क्या है? सत्रह नंबर हमारा प्रश्न कहता है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा घास का मैदान अफ्रीका में है? निम्न में से कौन सा घास का मैदान अफ्रीका में है? तो देखिए, पंपास जो घास का मैदान है ये कहाँ है दोस्तों? अर्जेंटीना में है। कहाँ है? अर्जेंटीना में पंपास घास का मैदान। बेल्डस जो है वो दक्षिण अफ्रीका में है। कहाँ? दक्षिण अफ्रीका में बेल्डस। सवाना जो है वो सिर्फ अफ्रीका में है, अफ्रीका में। और डॉन्स जो है वो ऑस्ट्रेलिया में है। इस प्रकार आपको माइंड में रखना है। पंपाज घास का मैदान है जो अर्जेंटीना में, बेल्डस दक्षिण अफ्रीका में, सवाना सिर्फ अफ्रीका में। और अफ्रीका में कहाँ? तो अफ्रीका में एक जगह है सूडान, सूडान में स्थित है ये सवाना घास का मैदान। तो बेल्डस है जो दक्षिण अफ्रीका में, सवाना अफ्रीका में, डॉन्स है जो ऑस्ट्रेलिया में है। ठीक है, इस प्रकार आप लोग चार घास का मैदान नाम याद में रखेंगे। पंपास अर्जेंटीना, बेल्डस दक्षिण अफ्रीका में, सवाना अफ्रीका सूडान में, डांस ऑस्ट्रेलिया में। अगर आपको घास के पूरे विश्व पूरे विश्व का सभी घास के मैदानों के नाम और उसके स्थान जानना है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें हमने इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाया है जिसमें आपको पूरे विश्व के जितने भी घास के मैदान हैं और उससे संबंधित जो स्थान है उसके बारे में हमने डिस्कस किए हैं। तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाकर घास के मैदान से संबंधित वीडियो को देख सकते हैं। चलिए अगला हमारा प्रश्न क्या है दोस्तों, इसरो का प्रथम अध्यक्ष है। इसरो का प्रथम अध्यक्ष कौन है? के सिवान जो था दोस्तों इसरो का वर्तमान अध्यक्ष है। इसरो का वर्तमान अध्यक्ष है के सिवान। लेकिन अगर प्रथम की बात करें तो विक्रम साराभाई है जो इसरो का प्रथम अध्यक्ष है। सतीश रेड्डी कौन है? तो डीआरडीओ का अध्यक्ष है सतीश रेड्डी। डीआरडीओ का जो अध्यक्ष है वो कौन है? सतीश रेड्डी है। ठीक है, के सिवान है जो इसरो का वर्तमान अध्यक्ष, विक्रम साराभाई है जो इसरो का प्रथम अध्यक्ष। हमारा 19 नंबर प्रश्न क्या कहता है, इसको जरा देखते हैं। 19 नंबर हमारा जो प्रश्न है दोस्तों, कहता सिखों के चतुर्थ गुरु कौन थे? इनमें से सिखों के चतुर्थ गुरु कौन थे? आपको बता दें गुरु नानक देव जो थे वो सिखों के प्रथम गुरु थे, गुरु अंगद देव सिखों के दूसरे गुरु, गुरु अमरदास तृतीय और गुरु रामदास चौथे। ठीक है, इस प्रकार सिखों के कुल 10 गुरु थे। ठीक है, और दसवां गुरु कौन थे? सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह, जिनका जन्म पटना में हुआ था। सिखों के प्रथम गुरु गुरु नानक देव और दूसरा अंगद देव, तीसरा अमरदास और चौथा थे गुरु रामदास। अगला हमारा प्रश्न है और हमारा आखिरी प्रश्न है दोस्तों कि रजत क्रांति संबंधित है, रजत क्रांति संबंधित है किससे? आलू, अगर आपसे पूछे कि आलू कौन से क्रांति से संबंधित है, तो आलू गोल होता है, तो ये गोल क्रांति से संबंधित है। ठीक है, मछली, मछली पानी में होता है, अर्थात पानी का कलर होता है नीला, इसलिए ये नीली क्रांति से संबंधित है। मछली नीली क्रांति से संबंधित है। अंडा, अंडा को कहा जाता है रजत क्रांति। अंडा किससे संबंधित है? अंडा रजत क्रांति से संबंधित है। तेल, तेल का कलर होता है पीला, वायल, वायल जो होता है वो पीली क्रांति के अंतर्गत आता है, पीली क्रांति से संबंधित है। इस प्रकार आज हमारा क्या होता है दोस्तों, 20 प्रश्नों का जो सिलसिला था, एक पूरे सेट ग्रुप डी के लिए बेहतर सेट जो था आप लोगों के सामने हमने क्या किया, उपस्थित किया। और अब आपकी बारी है, आप लोग इसको बारीकी से देखें और देखने के बाद इसको कॉपी में नोट करेंगे, नोट करने के बाद इसको रिवाइज करना है और कमेंट में ज़रूर बताएं कि क्या इसी प्रकार के सेट को और अगले दिन लाना चाहिए या नहीं, क्या इस सेट से आपको कामयाबी मिल सकता है कि नहीं, क्या ये सेट आपको आप जिस मंजिल पे जाना चाहते हो उस मंजिल तक ले जा सकता है या नहीं, आपको कमेंट में बताना है। अगर आपका ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आया तो हमारा ये जो प्रक्रिया है ये निरंतर बना रहेगा। हम हर दिन एक सेट लेकर आएंगे जिसमें 20 प्रश्न होगा। और आज का जो सेट था उसमें करेंट अफेयर्स की संख्या कम थी, साइंस की संख्या कम थी, लेकिन अगले जो सेट आएगा उसमें साइंस भी होगा, करेंट अफेयर्स भी होगा और कुछ हद तक जीके का भी पोर्शन होगा। तो वक्त आ गया आप लोगों के समक्ष से विदा लेने की। फिर हम लोग मिलेंगे अपने अगले सेट में। तब तक आप लोग क्या करें, अपने मंजिल को पाने में जी जान से जुटे रहें और खूब परिश्रम करें, खूब लगनशील बने और अपने मार्ग पे हमेशा चलते रहें, क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं हम लोग तब तक छोड़ेंगे नहीं। कहना है जाते जाते कि मंजिल ने कहा हौसलों से तेरे बस की बात नहीं, मंजिल ने हौसलों से कहा तेरे बस की बात नहीं, हौसलों ने मंजिल की आंखों में आंखों डाल करके ही चल झूठी तेरी इतनी औकात नहीं। ठीक है, मंजिल है जो क्या कहता है, मंजिल हमेशा अपने गुरूर पे होता है कि हम बहुत ऊंचे होते हैं और वास्तव में मंजिल ऊंचा होता ही है, लेकिन हमारा हौसला भी मंजिल से कम नहीं है।
मंजिल कहता है हौसलों को कि तुमसे हम नहीं हो पाएंगे, लेकिन हमारा हौसला कहता है कि तेरे बस की बात नहीं, चल झुट्टी तेरी इतनी औकात नहीं। मंजिल कहता है हौसलों की कि तेरे बस की बात नहीं, लेकिन हौसलों ने भी जवाब दिया कि तेरी इतनी औकात नहीं, तुम क्या मुझे, मंजिल क्या मुझे रोक सकती है। जब हमारे अंदर जुनून है, जब हौसला है, जब हम एक जिद्दी बन चुके हैं, हम अपने मार्ग पे एकदम तटस्थ हो चुके हैं, तो फिर हमें मंजिल तक जाने से मंजिल भी नहीं रोक सकती है। और दुनिया का तो छोड़ो ना, मंजिल भी नहीं रोक सकती है। तो आप अपने मंजिल को पाने में आप लोग जी जान से जुटे रहें, आप हमें सपोर्ट करें और हम आपको सपोर्ट करें, और सपोर्ट करते हुए हम सब एक दिन मंजिल की कगारों पे होंगे। चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग का नमस्कार, जय हिंद।